तो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल। तो आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Earning With Blogging में। और आज मैं लेकर आया हूँ एक और ख़ास वीडियो जिसमें बताने वाला हूँ आपको कि आप किस तरीके से ऑटोमेशन पे लगा के जो डिस्कवर का हमारा है जो फीड, उसमें आप किस तरीके से वेबसाइट को लेके आ सकते हो, या फिर या आप कह सकते हो कि मैं एक Case Study देने वाला हूँ उस वेबसाइट पे जिस पे हमारा डिस्कवर ओपन हुआ था आर्टिकल्स में, और वो भी पूरा का पूरा ऑटोमेशन पे लगा के। तो इस वीडियो में अब सबसे पहले तो आप क्या कर लो, बेल आइकन दबा लो सब्सक्राइब करके, क्योंकि नई वीडियोस बहुत जल्दी आने वाली है और बहुत ज़्यादा मात्रा में आने वाली है, ठीक है। और लगभग चार पांच वीडियोस वेब स्टोरी पे भी रेडी कर रहे हैं हम, ठीक है। तो उसके लिए भी आपको अगर पूरा अपडेट रहना है तो आप रहिए, ठीक है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो अब आज की वीडियो में सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ कि लिंक्डइन पे जो हमने पोस्ट डाला था वो किस Domain का था, किस वेब मतलब कि वेब स्टोरी से आया था, आर्टिकल से आया था, वो सारी चीज़ इस वीडियो में कवर होगी। ये वीडियो थोड़ी लंबी होगी इसलिए मैं इसे फेसलेस बना रहा हूँ, क्योंकि क्या है सीन कि अगर मैं फेस वगैरह मतलब पूरी करता हूँ तो उसमें यार आपको पता ही है एफर्ट्स कितने ज़्यादा लगते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो हमारी ऑडियंस है वो नॉलेज को प्रेफरेंस देती है, ठीक है। तो इसलिए अब मैं बताता हूँ आपको कि ये हमारा सर्च कंसोल जो मैंने लिंक्डइन पे पोस्ट डाली थी, डिस्क्रिप्शन में मैं पोस्ट का भी लिंक दे दूँगा। तो आप ये देख सकते हो Domain का नाम क्या है, सेंट्रल ब्राज़ीलियो डॉट कॉम। तो ये क्या था, एक Expired Domain था और जो हमने सात सौ आठ सौ रुपये में Expired Domain डॉट नेट से सर्च करके लिया था, ठीक है। तो इसमें हमने जो ब्राज़ील का नाम है, ब्राज़ीलियो के नाम से, मतलब कि ब्राज़ील में लैंग्वेज, पोर्तुगीज़ लैंग्वेज में ये बनता है, तो हमने इस कारण से उठा लिया था, कोई मेन लॉजिक नहीं था, बैकलिंक्स वगैरह भी कुछ नहीं थे इसके। तो अब हमने इस पर काम कैसे किया वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो हमने इस पर क्या किया, एक ऑटोमेशन के लिए पूरी की पूरी एक फीड उठाई ब्राज़ील की पाँच सात वेबसाइट्स की और उसको इस पर लगा दिया, और डेली के पाँच सात दस आर्टिकल्स इस तरीके से हम इस पर पोस्ट पे लगा दिए ऑटोमेशन पे। तो अब उसके बाद जो आपको रिज़ल्ट मैं दिखाता हूँ कि ये लास्ट थ्री मंथ का रिज़ल्ट है, ठीक है। तो मैं इसको वन मंथ कर देता हूँ और वो दिखा देता हूँ कि बिल्कुल भी इस पर एक भी बंदे, किसी बंदे ने भी इसको देखा नहीं है खोल के, और फिर भी इस तरीके का रिज़ल्ट इसने दिया है, ठीक है। और एवरेज पोजीशन भी आपको मैं दिखा देता हूँ, ये है सर्च रिज़ल्ट्स की। तो आप देख सकते हो पीक पे जो सर्च रिज़ल्ट गए हैं सेवेंटी टू क्लिक्स आए हैं, बीस हज़ार इंप्रेशन के साथ आए हैं। तो एक न्यूज़ वेबसाइट है सेंट्रल ब्राज़ील के नाम से, ठीक है। और ये सब इसके कीवर्ड हैं जो रैंक किए थे। और अब मैं टॉप में दिखा देता हूँ आपको कि पोजीशन टॉप टेन में कितने हैं जो ऐसे हैं। तो आप देख सकते हो कि लगभग काफ़ी ज़्यादा कीवर्ड हैं इसके जो टॉप टेन में आपके रैंक कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से सौ डेढ़ सौ कीवर्ड तो होंगे जो टॉप टेन में रैंक कर रहे हैं, और ये सब ऑटोमेशन के थ्रू है, ठीक है। तो आगे हम इस पे भी डिस्कस करेंगे किस तरीके से ऑटोमेशन लगाई थी और क्या फैक्टर्स गूगल ने इसमें उठाए हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो डिस्कवर का जो फीड है वो लास्ट थ्री मंथ का है। तो इसमें जो एक अपडेट आया था उसके बाद हमारी वेबसाइट हिट करी थी, हिट भी क्या करी थी, वो अप चली गई थी, ठीक है। आप देख सकते हो इस अपडेट के बाद जो सर्च कंसोल का अपडेट था। तो अब इसके बाद क्या हुआ, आप देख सकते हो वन डे के क्लिक आए सेवन नाइन एट, ये सब डिस्कवर से आए थे। और ये भी मैं बताऊंगा किस नीश में आए थे, ठीक है, क्योंकि ये ब्राज़ील की साइट है तो वहाँ पे यार कुछ अलग-अलग चीज़ें चलती हैं, वहाँ पे एफिलिएट भी अलग-अलग चलते हैं, तो उस तरीके से काम करती है ये सब चीज़। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे भी 970 क्लिक आए हैं और वो भी डिस्कवर से आए हैं सारे। और आपको पता है डिस्कवर में अगर आपकी वेबसाइट जाने लग जाए तो कितना अच्छा है। इस पर हम बिल्कुल भी काम नहीं कर रहे हैं तब जाके ये रिज़ल्ट है, और हम सोच रहे हैं इस पर कि आगे काम कर रहे हैं, ठीक है। तो सी टी आर आप देख सकते हो कितना अच्छा है। ये सारे लिंक्स थे जिन पे पोस्ट थी। एक बार मैं आपको एक पोस्ट खोल के दिखा देता हूँ। ये 1500 क्लिक लिए हैं, 1700 इंप्रेशन पे। सी टी आर देखिए नाइन परसेंट है, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है। डिस्कवर में आपको छः सात परसेंट तक मिलता है हाईएस्ट। और जो इसका जो पूरा का पूरा जो आप देख सकते हो ये एक पोर्तुगीज़ साइट है। तो इसमें मैंने क्या कर रखा है, एक दो तरीके से वेबसाइटें लगा रखी है, या तो पोर्तुगीज़ से डायरेक्ट डाटा उठा लें, और जो दूसरी चीज़ है हमारे की जो इंडी मतलब कि यूएसए की जो चीज़ें हैं, ठीक है, जैसे न्यू कोई आर्टिकल आता है यूएसए का इंग्लिश में तो उसको ट्रांसलेट करके पोर्तुगीज़ में डाल दें। तो ये हमने साइडों में एफिलिएट लिंक लगा रखे हैं, और ये अपना एड्सटेरा की ऐड है, क्योंकि adsense इस पर हमने सोचा कि आ, क्या कहते हैं यार, वही है कॉपी पेस्ट है ना सारा, तो कहीं ना कहीं दिक्कत करेगा ही करेगा, ठीक है। तो ये इतना सा आर्टिकल था, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है, दो तीन पैराग्राफ होंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये देखिए रैंक किया है, ये डिस्कवर में आया है, ठीक है। उसके बाद 1500 क्लिक भी लेके आया है, और उसके बाद दोबारा एस ट्वेंटी थ्री के ऊपर इमेजेस जो आई थी उसके ऊपर आया एक कोई आर्टिकल, हमें नहीं पता है किस तरीके कहाँ से कौन सी वेबसाइट से उठाया है इसने, ठीक है। और ये भी मेरे ख्याल से कुछ ज़्यादा बड़ा है नहीं है, बस। तो एक जो फैक्टर है मैं बता देता हूँ आपको कि डिस्कवर में आपको बहुत लंबा आर्टिकल लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये सबसे बड़ा फैक्टर है, ठीक है। और दूसरा फैक्टर ये है कि भाई जैसे कि अगर ये बाय चांस इंग्लिश में किसी वेबसाइट ने किया होएगा पब्लिश, तो हमने पोर्तुगीज़ में कर दिया, ठीक है। अब पोर्तुगीज़ में ये डाटा नहीं था, तो जिस कारण से इसने क्या किया, वो पोर्तुगीज़ में करके डिस्कवर में ला दिया। तो ये वाली ट्रिक आप यूज़ कर सकते हो कि किसी और की लैंग्वेज में अगर करना है, मतलब किसी और की लैंग्वेज में अगर आपका आया हुआ है कोई डिस्कवर में आर्टिकल, तो उसको आप किसी और लैंग्वेज में करके उसको डिस्कवर में दोबारा ला सकते हो।
और अब जो इसमें फीड वगैरह लगाई है वो मैं आपको दिखा देता हूँ इसके वर्डप्रेस की, ठीक है। तो एक बार इसको एक्सेस कर लेते हैं हम वर्डप्रेस को इसके, और उसके अंदर मैं जो टूल यूज़ कर रखा है वो भी बता देता हूँ कि कौन सा है। तो ये आई एन ओस पे है गाइस, जो मैंने बताई थी आपको शायद कि <laughs> पाँच सौ रुपये में वन ईयर का मिलता है प्लान, है ना। तो वहाँ से हमने लिया था ये Domain भी, Hosting भी, सब कुछ। तो हमें लगा कि भाई पाँच सौ रुपये में एक्सपेरिमेंट अगर हो रहा है तो क्यों ना किया जाए, है ना, कुछ नॉलेज ही मिलेगी हमें। तो इसके बाद अब हमने क्या किया कि ये देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मेरे ख्याल से स्पैमी कमेंट हैं सारे, और कुछ ना कुछ डिस्कवर से भी आए होंगे, तो वहाँ पे कमेंट की ज़्यादा संभावना रहती है। तो अब इसके बाद हमने web stories पे डालना ट्राई करी थी, लेकिन आया नहीं कुछ उस पर रिज़ल्ट। तो ये है हमारा गाइस डब्ल्यू पी ऑटोमेटिक प्लगइन, जो कि हमने नल्ड प्लगइन किया था। ये सारी वेबसाइट सिर्फ पाँच सौ रुपये में बनी है, उसके अलावा हमने इस पर एक रुपया भी खर्च नहीं किया है, ठीक है। तो ये सब जो फीड्स हैं वो लगी हुई हैं इस पर, आप देख सकते हो। ये दो हज़ार आर्टिकल डालने थे तो ये टेक में डाल चुका है, और मेरे ख्याल से इसके कंप्लीट हो गए हैं, तो हमें इसको वो करना चाहिए, इसकी वो बढ़ा देते हैं ना, क्योंकि मेरे ख्याल से इस पर यार और आर्टिकल्स अच्छे जा सकते हैं, दो हज़ार तो बहुत कम है, और इस पे आर्टिकल्स मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं इस टाइम। एक बार हम देख लेते हैं। तो आर्टिकल यहाँ पे से हम इसको कर देते हैं एक लाख, दस लाख कर देते हैं, ठीक है। <laughs> जितने मर्जी कर लो यार, ये तो वो है, ठीक है। तो जब ये दस लाख हो जाएंगे तो अपने आप स्टॉप हो जाएगा, और पर डे वन आर्टिकल डालता है, तो मैं इसको कह देता हूँ कि आप चार डालो, ठीक है, क्योंकि जो टैग के आर्टिकल हैं वो हमारे आ रहे हैं ना उसमें डिस्कवर में, तो हम उसको जोर देंगे अब और बाकियों को मना कर देंगे। तो ये इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अपने जो पूरा सर्च कंसोल का डाटा पढ़ के, ठीक है, उसके बाद हम अपनी वेबसाइट में चेंजेस करते हैं और उसके बाद हम उसको अप्लाई कर सकते हैं, जिससे हमारी जो अगर डाउन होनी होगी साइट तो यार वो भी पता लग जाएगा, अप होएगी तो वो भी हमें पता लग जाएगा सर्च कंसोल में। और ये चीज़ का एक्सपेरिमेंट करके जो हम मेन वेबसाइट बनाएंगे अर्निंग के लिए, वहाँ पे हम एक एक चीज़ को ध्यान में रख के उस चीज़ से काम कर सकते हैं, ठीक है। तो यार ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, है ना, मैं थोड़ी सी इसमें ज़्यादा ही नॉलेज वाली बातें कर रहा हूँ, मुझे पता है, लेकिन शायद ये आपकी कहीं ना कहीं काम आ जाए अगर आप डिस्कवर में काम कर रहे हो। और कल की जो लाइव होने वाली है, संडे है कल गाइस, कल फ्री रहना, ठीक है, लाइव होगा, उसमें मैं डिस्कवर के ऊपर ही पूरी की पूरी एक वीडियो डेडिकेटेड लेके आऊँगा, लाइव बैठ के हम बातचीत करेंगे। और एक जैसे कि अब क्या होगा, हर संडे को हम लाइव आके बात करेंगे और कोई एक वीडियो उठाए करेंगे यूट्यूब से जहाँ पे अर्निंग बताई है, लेकिन उन्होंने उसके पीछे का प्रोसेस नहीं बताया कि उन्होंने कमाए किस तरीके से हैं।
तो एक बंदा हमें पूछ रहा था कि कितने आर्टिकल हो चुके हैं, तो इस पर सैंतीस हज़ार आर्टिकल हो चुके हैं। और इस पर इंडेक्सिंग देख लेते हैं हम कि कितनी हो गई है, ठीक है। तो इंडेक्सिंग आप देख सकते हो सात हज़ार इंडेक्सिंग है, कुछ ज़्यादा ख़ास इंडेक्सिंग है नहीं है, और फिर भी मतलब काफ़ी है। तो आप ये देख सकते हो ये वाले आर्टिकल हैं, इन पे गूगल न्यूज़ से शायद उठा रखा है डाटा इसने, और सैंतीस सौ पेज है। तो ये चीज़ जब हम कम कर देंगे और उसके बाद क्या होगा कि जो इंडेक्सिंग का रेट है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो अब बाकियों को मैं वो कर दूंगा बंद, जैसे इसमें पंद्रह हज़ार हो गए हैं, इसमें इसको कर देते हैं बीन, ये भी पंद्रह हज़ार हैं, इसको भी कर देते हैं बीन, क्योंकि ये ज़्यादा मेरे ख्याल से काम के है नहीं है, ठीक है। अब ये आर्टिकल्स हम यूज़ करेंगे बस, इसको भी कर देते हैं। फीफा क्या था, फीफा ख़त्म हो चुका है तो हमारे किसी काम का नहीं है। तो ठीक है, इसमें ये था चीज़ कि जो हमारे जो दो फैक्टर मैंने बताए कि डाटा ज़्यादा मतलब कि बड़ा भी नहीं चाहिए डिस्कवर को, गूगल को सिर्फ सफिशिएंट नॉलेज चाहिए कि आप किस तरीके से आप ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हो किसी एक Domain पे, क्या करो, हिंदी, इंग्लिश, कन्नड़, कोई भी लैंग्वेज चूज़ करो, ठीक है। जैसे कि रीजनल लैंग्वेज करो, मैं इसीलिए रीजनल कहता हूँ कि आपको उसको में डिस्कवर जो लेके आना है ना बहुत आसान है, बहुत आसान है। आपको one week, two week, three week या फाइव वीक तक काम करना पड़ेगा, उसके बाद समझ रहे हो आप, आपके अपने आप ही डिस्कवर से ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगा। तो शुरू में आप ले लो यार adsense ले लो बीस पच्चीस आर्टिकल लिख के अच्छे खासे, और उसके बाद adsense लेके उसके बाद उसको कर दो ऑटोमेशन पे, और उसको एक सेपरेट adsense पर रखना, क्योंकि अगर डिस्कवर आता है और आपका मतलब कि अर्निंग एकदम बूस्ट होती है, क्योंकि अगर आप रीजनल कंटेंट में भी करते हो और डिस्कवर में करते हो तो क्या होता है, आपका जो अर्निंग है ना वो सीपीसी के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा चला जाता है यार, और क्लिक्स डिस्कवर से बहुत ज़्यादा आते हैं। तो पाँच सौ, छः सौ, सात सौ डॉलर मेरे ख्याल से दिन का कोई बड़ी बात नहीं है डिस्कवर से कमाना, ठीक है। और लोग तो यार दो दो हज़ार डॉलर कमाते हैं दिन का, वो भी हिंदी लैंग्वेज में। तो ये बहुत बड़ा फैक्टर था। और एक और चीज़ मैं बता देता हूँ आपको कि जो हमारे साइट मैप हैं, ठीक है, साइट मैप हमें प्रॉपर दो यूज़ करने हैं। एक तो हमारा नॉर्मल साइट मैप हो गया, ये तो वेब स्टोरी गया, लेकिन अगर आपको डिस्कवर या न्यूज़ में लेके आनी है तो इसमें न्यूज़ का साइट मैप ज़रूर ऐड कर देना, ठीक है, उससे थोड़ा सा बूस्ट मिलता है आपकी पोस्ट को। अब जैसे मैं इसमें दिखा देता हूँ आपको ना, एक कंट्री दिखाता हूँ, कंट्री टोटली ब्राज़ील है, एक पुर्तगाल है, और ये दो तीन और है, ठीक है। ये नाम तो मैंने सुना नहीं, ठीक है। इम्प्रेशन देखो एक लाख चार हज़ार। अगर ये हम पोस्ट अच्छे तरीके से करते और उस पर पूरा का पूरा अच्छा एक थंबनेल बनाते, उस पर काम करते, तो आप समझ सकते हो कि इस पर जो सी टी आर आता वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता।
और पेजेस आप देख सकते हो सारे मोबाइल से रिलेटेड है। अब मैं सोच रहा हूँ इसको पूरा का पूरा एक मोबाइल से रिलेटेड थीम में कन्वर्ट कर दूँ और इसमें क्या करूँ, क्योंकि गूगल को पता लग गया कि भाई ये मोबाइल या फिर इस चीज़ पे काम कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस पर अब इस तरीके की ही कंटेंट को यूज़ करके पूरा का पूरा इसी चीज़ पे बना देंगे। और उसके बाद जो भी फ़ायदा होगा हमें, आपको पता ही है ट्रैफिक का कितना फ़ायदा, कहीं से भी यार कुछ भी ट्रैफिक आ रहा है तो आप उससे कुछ ना कुछ निकाल सकते हो, यह तो आप सभी को पता ही है, ठीक है। और ये यार अभी एडस्टेरा लगा हुआ है, इसमें तो कुछ खास देती नहीं है, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ एडस्टेरा में, शायद मेरे में लॉगिन हो ना हो। कि एडस्टेरा में क्या है कि मतलब कि कुछ खास तो देते नहीं है यार ये, ठीक है, लेकिन वही है, काम तो चल ही जाता है। <laughs> कम से कम अपनी Hosting का खर्चा तो निकाल रहा है। वैसे तो पाँच सौ रुपये में Hosting प्लस Domain मिला था मुझे, ठीक है। और अब ये उससे मैं एक और वेबसाइट एक्सपेरिमेंट में लगा दूंगा, तो देखते हैं कितना दे रही है ये। तो स्टैटिस्टिक्स में देखते हैं, और ये सारी एडस्टेरा में इसी की अर्निंग है। एक और है वन टू थ्री हिंदी न्यूज़ करके, वो भी ऑटोमेशन पे है, वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और उस पर यूएसए से टोटली ट्रैफिक आता है। तो हम क्या करें, आपको मैं अर्निंग दिखाऊँ ना, तो पेमेंट्स में दिखा देता हूँ बस कि लगभग वन ईयर में कितना दिया इसने। तो ये अपना टोटल है वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन डॉलर और पाँच सौ रुपये की साइट ली थी, ठीक है। कुछ किया नहीं है बस, आ, मेरे ख्याल से एक घंटा लगा था मुझे सेटअप करने में। तो ठीक है यार अपना, है ना, एक्सपेरिमेंट से हमें नॉलेज तो मिल गई ना। तो नेक्स्ट पे आउट ये नौ डॉलर का, ये हर वीक देते हैं, तो ये भी चीज़ बढ़िया है। तो गाइज़ होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और इसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा यार आपको ना नॉलेज वाली बात बताई है, डीपली बात बताई है, ठीक है। ये दो तीन जो फैक्टर हैं वो सभी को पता है डिस्कवर के, लेकिन यार लोग काम ही नहीं करते, सच्चाई है ये। अभी हम आगे आने वाले टाइम में डिस्कवर पे पूरा का पूरा शिफ्ट होने वाले हैं, जो आर्टिकल्स में है। और आपने शायद एक देखी हो सतीश भाई की वीडियो जिसमें पूरा का पूरा एक गांव है वो डिस्कवर से ही कमाता है पैसे, रीजनल लैंग्वेज पे काम करके, समझ रहे हो आप। तीस तीस हज़ार, चालीस चालीस हज़ार डॉलर, नब्बे नब्बे हज़ार तक जाते हैं उनके टोटल वन मंथ की अर्निंग। तो यार मतलब बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है इस चीज़ में। हाँ, आप अपने हाथों से खुद काम करना चाहते हो वो अलग बात है, लेकिन अगर आप ऑटोमेशन में काम करना चाहते हो अलग बात है, ठीक है। अगर आप ऑटोमेशन चाहते हो और इसके ऊपर और वीडियोस चाहते हो तो मतलब कि मैं आपको यार वही है, नीचे कमेंट कर देना, लाइक कर देना, सौ दो सौ तीन सौ जितने लाइक हो सकते हैं कर दो, ठीक है। उसके बाद मैं ऑटोमेशन पे भी एक पूरी वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। थैंक यू, आज के लिए इतना ही था, बाय बाय।